पिछली क्लास में हमने TRF एने ट्यून्ड रेडियो फ्रिक्वेंसी रेसिवर के बारे में डिस्कस किया था तो ट्यून्ड रेडियो फ्रिक्वेंसी रेसिवर था तो उसमें सबसे बड़ी प्रोब्लम आती थी स्लेक्टिविटी के ठीक है तो selectivity उसकी best नहीं होने के कारण क्या होता है cross talk की problems उत्पन होती है कहने का मतलब कि resonant condition होती है यानि आप किसी भी frequency पर क्या कराते हो उसे tune कराते हो तो वो at a time के वल दोस band को या दोस signal को चूज कर लेता है जिससे क्या होता है कि दोनों signal पर जो आपका data होता है वो आपको available होता है जिसके कारण वहाँ पर interference या cross talk की problem उत्पन होती थी तो उस cross talk की problem को उत्पन problem को दूर करने के लिए हमने किसका प्रियोग किया है super heterodyne receiver का प्रियोग किया जाता है तो हमेशा ध्यान में रखना है कि जो TRF था tuned radio frequency receiver उसमें सबसे बड़ी problem selectivity किया थी थी तो उस selectivity की problem को दूर करने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है super heterodyne receiver का प्रियोग किया जाता है तो super hetero, hetero का मतलब होता है mix करना यानि यहाँ पर signals क्या किया जाएंगे mix किया जाएंगे इसके लिए आपको mixer की आवसकता होती है तो आपका जो super heterodyne है और TRF है दोनों में cable difference यहाँ पर क्या मिलेगा आपको mixer, local oscillator और इसके अलावा intermediate frequency amplifier का difference मिलता है और आपका diagram same रहता है ठीक है लेकिन super heterodyne में क्या है आपकी selectivity best हो जाती है लेकिन वहाँ पर भी एक problem उत्पन होती है वो आती है आपकी image frequency की ठीक है तो उस image frequency को भी हम किस परकार से दूर करेंगे वो इस class में discuss करेंगे तो सबसे पहले heading डालिए तो देखें super heterodyne receiver है ठीक है तो इसमें आप यहाँ पर सबसे पहले यह आपका transmitter हो गया यहाँ पर हमने क्या ले लिया transmitter ले लिया ठीक है और यह आपका क्या हो चुका है transmitting antenna ठीक है यह क्या है transmitting antenna है ठीक है यह बाला उसके बाद में यहाँ पर हमने rf ले लिया है rf amplifier ठीक है और यह आपका क्या है receiver antenna ठीक है अब देखे यहां तक आपका TRF के समान है फिर उसके बाद में यहाँ पर हमेशा आता है आपका mixer mixer क्याता है mixer ठीक है और इस mixer से यहां पर आपका सियों जित रहता है local oscillator ठीक है यहां पर आपका क्या रहता है local oscillator इस परकार से बना दीजिए इसे या आप box के रुप में बना दीजिए ठीक है इसे मैंने यहां पर box के रुप में बना दीजिए ठीक है उसके बाद में यहां पर आपका आता है intermediate frequency amplifier ठीक है उसके इसके बाद में यहां पर आपका आएगा intermediate intermediate frequency amplifier ठीक है उसके पस्चात में आपका क्या रहता है यहां पर d modulator के बाद में आपका यहां पर आएगा audio amplifier audio amplifier के बाद में यहां पर आपका लगा होता है क्या power amplifier power amplifier ठीक है और power amplifier से आपका यहां पर क्या connect रहता है loud speaker यहां पर क्या रहता है speaker यह आपका क्या है basic diagram है किसका super heterodyne receiver का ठीक है तो यहां पर यह दोनों क्या रहते हैं ट्यून करे आई जाते हैं तो यहां पर कर दो कि यहां पर कि यह आपका गैंग है कि गैंग कि अच्छिक है अब देखिए यहां पर जो medium रहता है वो क्या रहता है free space तो कोई भी signal होता है आपके पास उस signal को सबसे पहले क्या किया जाता है low frequency को high frequency में परिवर्तित किया जाता है किसके माद्यम से modulator के माद्यम से ठीक है उसके बाद में उसे क्या किया जाता है amplify करके transmitting antenna के माद्यम से send किया जाता है transmitting antenna है क्या करता है हमेशा ध्यान में रखना है कि जो आपके electrical signal है उन्हें विदुद्चुंब के यानि electromagnetic में परिवर्तित कर देता है और free space की माद्यम से कहां पर प्राप्त होता है आपको receiver antenna क्या करता है कि जो electromagnetic wave के रूप में जो आपके signal है उन्हें वापस से electrical signal में परिवर्तित कर देता है तो यहां पर प्राप्त electrical signal होते हैं वो क्या किया जाएंगे किसी frequency पर tuned किया जाएंगे यानि यहां पर RF के लिए माली जी आपने कोई भी signal है select कर लिया जैसे माली जी आपने 600 kHz select कर लिया है तो 600 kHz select कर लिया तो यहां पर intermediate यहां पर जो intermediate signal होगा वो हमेशा क्या होता है fix होता है ठीक है कितना होता है 455 kHz होता है intermediate signal intermediate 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 signal frequency ठीक है ठीक है यह हमेशा क्या होती है fix होती है तो suppose किजिए यदि आपने यहां पर 600 kHz select किया है तो यहां पर local oscillator के द्वारा आप manually क्या करोगे एक हचार कितना करोगे एक हजार 155 select करोगे तो इन दोनों का जो difference होगा वो कितना जाएगा 455 जिससे क्या होता है कि आपकी selectivity भी क्या हो जाती है नियत हो जाती है देखिए कैसे यहां पर सबसे पहले है आपका receiver antenna तो receiver antenna क्या करता है हमेशा जो EM wave है विदूत चुम्ब के electromagnetic तरंग है उनको electrical signal में परिवर्टित कर देता है तो क्या लिखेंगे receiver antenna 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 विदूत चुम्ब किया है विदूत चुम्ब किया है तरंगों को तरंगों को electrical signal में परिवर्टित करता है यह कारिया किसका होता है receiver antenna का इसकी विदूत किसका होता है transmitting antenna का होता है उसके बाद में आता है आपका RF amplifier RF amplifier तो RF amplifier का कारिय क्या रहता है कि आपके जो signal है उसको amplify करना उसके साथ साथ क्या करना होता है कि tuning का भी कारिय करना होता है तो इसका कारिय क्या होता है RF amplifier RF amplifier signal को signal को परवर्दित करता है तथा तथा tune circuit tune circuit का कारिय भी करता है किसका कारिय करता है tune circuit का भी कारिय करता है तो आपको पता है कि RF amplifier है वो tune circuit का कारिय कर रहा है तो यहां पर tune circuit का कारिय करेगा तो इसके लिए tune circuit में क्या होना चाहिए हमेशा आपको पता है कि एक तो क्या होता है आपका इंडेक्टर होता है और दूसरा क्या होता है इसमें capacitor होता है ठीक है L और C यह value क्या होती है variable तो यहां की जो frequency होगी 1 upon में क्या होगी 2 pi root LC तो यहां पर जैसे ही आप क्या करोगे यहां से knob को परिवर्तित करते हो तो हमेशा C की value क्या होती है परिवर्तित होती है ठीक है यह points आपको ध्यान में रखना है आप देखते हैं इसका example चीक है एक्जामपल देखे इसका चीक है अब देखे जैसे माल लिजी यहां पर frequency select की आपने 600 kHz कितनी select की 600 kHz तो यहां पर जो यह mixer होता है इस mixer का जो output होगा वो क्या होगा local frequency माल लेते हैं FL है तो यह क्या होगी FL minus या तो FS होगी ठीक है यह मैंने मानी है FS selected frequency ठीक है या तो FL minus FS होगी या क्या होगी FL plus क्या होगी FS अब आपको पता है कि FL plus FS करोगे तो यह तो high frequency होगई और FL minus FS करोगे तो यह क्या होगई low frequency होगई तो यह तो आपकी क्या है low frequency और यह क्या है आपकी high frequency हमें chain किसका करना है low frequency का करना है अब यहां पर देखे कि इन दोनों का result हमेशा क्या ना ची 455 kHz क्योंकि यह intermediate frequency क्या है नियत है तो आपनी FS का मान कितना लिया 600 kHz चीक है और आपका F intermediate frequency आपकी क्या नीच चाहिए 455 kHz तो FL कमान कितना होगा FL कमाने कितना होगा तो कितना select करोगे आप कि यह value हाजाए तो यहां से देखे 1055 किलो में से माइनस कर दीजे कितना 600 किलो तो कितना हो गया 455 किलो आगया कितना गया 455 तो local की frequency कितने आगी 1055 किलो आज़ा ठीक है तो यहां पर आपको क्या करना होगा कि FL की frequency इस प्रकार से set करनी होगी कि intermediate frequency कितना आज़ाए 455 ठीक है तो हमेशा ध्यान में रेखना है यदि आप यहां पर RF की frequency 600 किलो हर्ट select कर रहे हो तो यहां पर इस local oscillator की frequency इस प्रकार से adjust होनी चाहिए कि दोनों का difference कितना आज़ाए 455 किलो हर्ट तो यहां पर आप formula लिख सकते हो F intermediate frequency पराबर क्या लिक होगे F local frequency minus selected frequency यह आपके पास किया चुका है formula ठीक है अब यह negative भी हो सकती है positive भी हो सकती है लेकिन वहां पर sign mention नहीं किया जाएगा ठीक है तो आपको यह ध्यान में रखना है कि इसका मान हमेशा क्या रहता है fix रहता है तो अब हम बात करते हैं यदि इसकी quality की q ठीक है quality q equal to क्या होता है कि आपकी resonance frequency बटे क्या होता है bandwidth होता है resonance frequency बटे क्या होता है bandwidth तो आपको पता है कि यहां पर resonance frequency कितना होता है 400-55 kg तो 400-55 kg अब आपको पता है कि AM होता है signal उसकी जो bandwidth होती है वो कितना होती है 10 kHz होती है कितना होती है 10 kHz तो 455 kg में 10 kg का भाग दोगे तो कितना गया 45.5 तो यह मान हमेशा क्या रहता है fix रहता है क्यों क्योंकि intermediate frequency 455 kg fix रहेगी और इसके अलावा आपका जो bandwidth है AM का वो भी क्या रहता है fix रहता है तो यहां पर क्या है आपकी selectivity selectivity क्या होती है best हो जाती है ठीक है तो जो TRF में problem आती थी किस की problem आती थी हमेशा selectivity की problem आती थी ठीक है तो वो selectivity की problem यहां पर किस में दूर की जाती है super heterodyne में लेकिन यहां पर selectivity की problem तो दूर कर दी जाती है किसके द्वारा आपके super heterodyne receiver के द्वारा लेकिन इसमें भी एक problem open हो जाती है वो problem होती है image frequency की किसकी होती है image frequency की तो देखते हैं कि वो problem क्या होती है ठीक है देखिए इधर देखिए सभी यहां पर जैसे आपके पास signal है ठीक है जैसे यह कोई signal है इसकी है आपके पास 600 kg ठीक है इसकी है आपके पास एक हजार 55 kg यह frequency है आपके पास पंदरा सो दस किलो और यह मालेज यह सोडा सो पचास किलो हर्ट यह अलग-अलग frequency है क्या है अलग-अलग frequency signal है तो यह आपको कहां से प्राप्त होते हैं रिसीवर एंटेना से ठीक है अब यहां पर क्या है कि आपने 600 kHz frequency पर क्या कराया है ट्यून कराया है तो local frequency कितनी होगी तो intermediate frequency क्या होती है 455 kHz होती है लेकिन यहां पर क्या होता है कि image frequency क्या image frequency भी उत्पन हो जाती है क्या उत्पन हो जाती है image frequency भी उत्पन हो जाती है तो image frequency बराबर क्या होता है fs selected frequency प्लैस दो गुणा हो जाता है किसका intermediate frequency का तो यहां पर fs का मान कितना दिया आपको 600 kg प्लैस दो गुणा 400 55 किलो तो यह कितना हो गया 600 kg यह कितना है 400 900 910 910 हो गया तो यह कितना हो गया टोटल आपका 1510 किलो हर्ट तो जब आप 600 किलो हर्ट फ्रिक्वेंसी स्लेक्ट करते हो तो उसके साथ साथ आपका क्या होता है इमेज फ्रिक्वेंसी भी क्या हो जाता है स्लेक्ट हो जाता है तो 1510 क्या है 600 किलो हर्ट का इमेज फ्रिक्वेंसी है तो हमेज इसा ध्यान में रखना है इस बात को कि यहां पर जब आपने 600 किलो हर्ट स्लेक्ट किया तो इसके साथ साथ इमेज फ्रिक्वेंसी भी क्या हो जाती है स्लेक्ट हो जाती है तो इस इमेज फ्रिक्वेंसी प्रोब्लम को image frequency problem को reject करने के लिए आपका जो rejection ratio होता है वो क्या होना चाहिए new thumb होना चाहिए उसके लिए हम यहाँ परकिस का प्रियोग करते हैं gang tuned का प्रियोग करते हैं तो इसके लिए आपका जो gain होता है वो क्या होना चाहिए new thumb होना चाहिए gain क्या होना चाहिए nintam होना चाहिए gain जितना कम होगा तो उसमें image frequency problem उत्पन नहीं होगे इसलिए उस gain को हम क्या कहते है image frequency rejection ratio कहते है ठीक है तो यह problem उत्पन हुई यहाँ पर तो इस problem को दूर करना है तो इस problem को दूर करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे कि gain gain और यहाँ पर frequency के मद्दे graph बनाते हैं तो यह आपका क्या है graph तो यह तो क्या है आपका selected frequency पर graph है ठीक है तो यहाँ का gain मैं मा लेता हूँ gs ठीक है अब क्या हुआ कि जो यह frequency तो मान लेजिए selected frequency क्या है 600 kilo ठीक है लेकिन image frequency कितनी है 1510 तो मैं मान लेता हूँ कि यह 1510 है आपकी kilohertz frequency तो इसका gain आजएगा gsi तो हमें इसा जान में रखना है यह image frequency का और यह selected frequency का तो यहाँ पर जो alpha आता है वो क्या आता है gain ठीक है जान में रखना है कि gain बराबर image का gsi बटे gain किसका आपका selected का इसका मान क्या होना चाहिए कम से ही कम होना चाहिए उससे क्या है आपकी image frequency selector नहीं होगे तो इस image frequency problem को reject करने के लिए हम यहाँ पर tuned गैंग ट्यूंड का पर योगे करते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं कि इंवेज फ्रिक्वेंसी इंवेज फ्रिक्वेंसी अपरिजेक्शन कि अब देखें अब यहाँ पर आपके पास इमेज फ्रिक्वेंसी सेलेक्ट नहीं होगी तो intermediate amplifier क्या करता है intermediate frequency amplifier क्या करता है इस 455 kHz को क्या कर देगा amplify कर देगा क्या कर देगा amplify कर देगा उसके बाद में आपके पास क्या आता है आगे demodulator रहता है तो demodulator note करना चाहते हैं तो लिख सकते हैं intermediate frequency amplifier ठीक है तो आप लिख सकते हो कि intermediate frequency signal को amplify करता है यहाँ पर केवल amplify क्या होता है आयाम या voltage या क्या लिख सकते हो यह है आयाम या voltage को amplify करता है चीक है उसके बाद में आपका क्या आता है demodulator आता है तो demodulator हमेशा क्या करता है आप सभी को पता है demodulator demodulator क्या करेगा high frequency signal को किस में change करेगा low frequency signal तो यह क्या करता है high frequency signal को किस में change कर देता है low frequency low frequency signal ठीक है क्या आप कह सकते हो कि जो intermediate frequency है ठीक है वो क्या है low और high का क्या है मद्धेवर्ती है तो उसे high की category में रखोगे तो आप यह भी कह सकते हो कि रेडियो फ्रिक्वेंस्टी को किस में करता है आपका audio में या आप कह सकते हूँ कि कारियर सिगनल को मैसेज सिगनल से अलग करता है ठीक है उसके बाद में क्या आता है audio frequency amplifier होता है यह क्या करता है कि जो आपको low frequency signal प्राप्ट हुआ है यहाँ पर low frequency signal ठीक है उसको क्या करेगा amplify करेगा उसको क्या करेगा amplify करेगा जबकि यहाँ पर जो power amplifier है power amplifier क्या करता है voltage और current दोनों को ही क्या करता है amplify इससे पहले कि जितनी भी यह stage है यह केवल आयाम या voltage को amplify करती है जबकि यहाँ पर जो power amplifier है यह हमेशा क्या करेगा voltage और current दोनों को क्या करता है Amplify करता है तो यहाँ पर लिख सकते हुआ Power Amplifier तो Power Amplifier क्या करता है Voltage और Current दोनों को Amplify करता है यह है Voltage Current दोनों को Amplify करता है ठीक है और हमेशा Current को Amplify कर रहाने का Target यह रहता है कि Current के द्वारा ही आपका जो Loud Speaker है उसकी कोईल पर चालित होती है तो क्या लिखेंगे Current के द्वारा ही Speaker की कोईल परचालित होती है ठीक है ना तो क्या परचालित होती है कोईल परचालित होती है तो यह Basic क्या है आपका Super Heterodyne Receiver है तो Repeat कर देता हूं कि सबसे पहले हमने Am में क्या पढ़ा था टी आ रख पढ़ा था Tune Radio Frequency Receiver तो उसमें Problem किस क्या आती थी Selectivity क्या आती थी तो उस Selectivity की Problem को दूर करने के लिए Super Heterodyne Receiver का परियोगे क्या गया Super Heterodyne में Selectivity की Problems को हटा दिया जाता है लेकिन इसमें Image Frequency की क्या आती है Problems उत्पन हो जाती है तो उस Image Frequency Problem को दूर करने के लिए आपर Image Frequency Rejection Ratio का परियोगे किया जाता है इसके अलावा आपका Parts हैं वो क्या रहता है Same रहता है तो ये था आपका Am Receiver Next Class में हम FM Receiver के बारे में Discuss करेंगे Thank You